Guys welcome to my channel और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, आप अपनी whatsapp chat की हिस्ट्री को ईमेल के थ्रू किस तरह से किसी पर्सन को सेंड कर सकते हो। सो गाइस इसके लिए जो है आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के whatsapp पे आना है। whatsapp पे आने के बाद गाइस अब आपको क्या करना है, उस चैट को सेलेक्ट करना है जिसको आपको सेंड करना है। सो गाइस उस चैट को सेलेक्ट करने के बाद गाइस अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। थ्री लाइंस पर क्लिक करने के बाद गाइस अब आपको जो है यहाँ पर जो है मोर इस पर क्लिक करना है। मोर पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा और आपको यहाँ पे अब एक्सपोर्ट चैट पर क्लिक करना है। एक्सपोर्ट चैट पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे इंक्लूड मीडिया भी कर देंगे। और गाइस एक्सपोर्ट चैट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो आपको जो यहाँ पे जीमेल को सिलेक्ट करना है। जीमेल को सिलेक्ट करने के बाद अब आपको जो है उस ईमेल को सिलेक्ट कर लेना है जिस पर आपको ये चैट को सेंड करना है। तो हो सकता है लोडिंग में कुछ टाइम ले। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो कि ये आ चुका है, तो हम यहाँ पे जो है टू पर जो है कोई भी रैंडम ईमेल सेलेक्ट कर देते हैं। ईमेल सेलेक्ट करने के बाद गाइस जो क्या हम क्या कर सकते हैं, अगर इसको हमें सेंड करना है तो हम यहाँ सबसे ऊपर शेयर की बटन पर क्लिक करके इसको सेंड कर सकते हैं और यहाँ हम ओके कर सकते हैं। सो गाइस इस तरह से जो है आप भी अपने whatsapp chat की हिस्ट्री को किसी भी पर्सन को ईमेल जीमेल के थ्रू सेंड कर सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर।